Hello developers, welcome back to our YouTube channel. तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बनाने वाले हैं dark mode और light mode वाला effect using H T M L, C S S and JavaScript. सबसे पहले आइए मैं आपको डेमो दिखाता हूँ कि हम लोग क्या डिज़ाइन करने वाले हैं, then उसके बाद हम चलेंगे अपने विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर और डिज़ाइन करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरी स्क्रीन के ऊपर यहाँ पर मैंने एक छोटा सा पेज बनाया है। मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको इन पेज के बारे में ज़्यादा ना ले जाऊँ, मैं आपको खाली कॉन्सेप्ट समझाना चाहता हूँ dark mode और light mode वाला। इस वजह से मैंने ये जो पेज है सिंपल सिंपल रखा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास एक छोटा सा नैव बार है। इस नैव बार की वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी और ये पेज मैंने खुद डिज़ाइन किया है, इसमें कुछ नहीं है, आप देख सकते हो। ये Animation है जो मैंने यहाँ से लगाई है, आइकन्स एट की वेबसाइट की, यहाँ से आप आइकन एट इस वेबसाइट का नाम है, यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, ये बिल्कुल फ्री में आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो ये मैंने यहाँ से लगाई है और ये कंटेंट मैंने अपने आप लिखा है और कुछ नहीं है इसके अंदर। ठीक है, आज जैसे ही मैं इस वाले आइकन के ऊपर क्लिक करूँगा मून वाले के ऊपर, तो मेरा जो थीम का कलर है वो पूरा ब्लैक हो जाएगा, यानी कि dark mode में हो जाएगी। और मैं जहाँ पर देखो मेरा जो आइकन है वो भी चेंज हो गया। अब मैं इसके ऊपर दोबारा से क्लिक करूँगा तो वो सब वापस से पहले जैसा हो जाएगा। तो यही हमारा लाइट और dark mode जो वाला जो इफेक्ट है ये होने वाला है। ठीक है, जिसको मैंने बनाया H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट की मदद से। सारा source code जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आइकन्स मैंने लाइन ओसम से यूज़ किए हुए हैं, जो Animation आइकन एट नाम की वेबसाइट यहाँ वहाँ से यूज़ किया है। और ये मेरा पेज अभी कुछ इस टाइप का दिख रहा है। ठीक है, अभी ये काम नहीं करेगा। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक भी करूँगा तो मैंने बस इसकी CSS लिखी है, जावास्क्रिप्ट इसकी मैंने नहीं लिखी है। CSS भी आपको समझा दूंगा कि मैंने इसके अंदर क्या किया है। तो बिना किसी देरी के चलते हैं विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस मैं आ चुका हूँ अपने विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर। यहाँ पर मेरे पास कुछ कोड है HTML का, CSS का, आप जानते हो मैंने पहले से पेज डिजाइन किया हुआ है, वही वाला कोड है। ठीक है, यहाँ पर ये मेरी Animation है। ठीक है, इसको रखते हैं अभी और जो Sidebar को Sidebar को बंद करते हैं। तो यहाँ पर मेरा ये नैव बार का कोड है। ठीक है, और यहाँ पर ये जो मेरा उसके बाद है कंटेनर का कोड है नीचे का, और ये मैंने मून वाला आइकन यहाँ पे ऐड किया हुआ है। ठीक है, अगर बात, ठीक है, ये हमारी CSS का कोड है। इसके अंदर जो मेन चीज़ आती है वो आती है हमारे वेरिएबल्स। यहाँ पर देखो मैंने दो वेरिएबल्स बनाए हैं, एक रूट के अंदर प्राइमरी कलर का और सेकेंडरी कलर। ठीक है, अगर मैं इसको थोड़ा जूम करूँ तो प्राइमरी कलर में आप देखो मैंने व्हाइट कलर रखा है और सेकंड कलर के अंदर मैंने ब्लैक कलर रखा है। ठीक है, और डार्क, यहाँ से डार्क नाम से मैंने एक थीम बनाई है जिसके अंदर मैंने इन दोनों को उल्टा कर दिया। ठीक है, प्राइमरी कलर के अंदर मेरा ब्लैक कलर है, सेकंड कलर के अंदर मेरा व्हाइट कलर है। तो यही चीज़ हम जावास्क्रिप्ट की मदद से कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं कि जो अभी तक अगर मैं इसको HTML में दिखाऊँ आपको, तो हम क्या कर रहे हैं, बॉडी के अंदर एक क्लास ऐड कर रहे हैं डार्क वाली। ठीक है, यहाँ पर अभी देखो मेरा पेज अभी कुछ इस टाइप का दिख रहा होगा। ठीक है, ये हमारा डेमो है, ये हमारा ओरिजिनल पेज है। मैंने क्या किया, जो डार्क वाली थीम थी वो मैंने ऐड कर दी इस बॉडी के अंदर। ठीक है, ये वाली बॉडी के अंदर ये वाली क्लास जो है मैंने बॉडी के अंदर ऐड कर दी। अगर मैं इस बॉडी में से ये वाली क्लास निकाल दूंगा तो ये हमारा जो पेज है नॉर्मल हो जाएगा कुछ इस टाइप से। तो यही काम जो है हम जावास्क्रिप्ट के थ्रू कर रहे हैं इसके ऊपर क्लिक करने के बाद। ठीक है, तो ये इसका कॉन्सेप्ट है। ठीक है, ये हमारे मेन है प्राइमरी और सेकेंडरी कलर। और ये अगर आप अगर आप इस टाइप से वेरिएबल्स को यूज़ करते हो तो आप बहुत ईजीली जो पूरी वेबसाइट का कलर है वो इजीली चेंज कर पाओगे। अगर मैं दिखाऊं तो मैंने जो रूट के अंदर प्राइमरी और सेकेंडरी कलर के वेरिएबल्स बनाए हैं, मैंने हर जगह इनको ही यूज़ किया है। यहाँ पर देखो जहाँ जहाँ पे मैंने बैकग्राउंड कलर यूज़ किया हुआ है, मैंने हर जगह प्राइमरी कलर, यहाँ पे देखो सेकेंडरी कलर। अब मान लो कि मेरे को वाइट कलर नहीं रखना, मेरे को रखना है एक ब्लू, ब्लू टाइप का कलर, तो मैं क्या करूँगा, ये प्राइमरी कलर जो है उसी कलर को चेंज कर दूँगा यहाँ से, और जो हमारा प्राइमरी कलर है वो चेंज हो जाएगा, जिसकी वजह से, आ, एक सेकेंड गलत हो गया, इसको हम वापस से करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मैंने जो अपना प्राइमरी कलर है वो चेंज कर दिया ब्लू में। अब अगर मैं आपको वेबसाइट दिखाऊं तो यहाँ पर देखो हमारी पूरी वेबसाइट जो है ब्लू कलर में हो चुकी है। तो ये फ़ायदा है अगर आप CSS के वेरिएबल्स को यूज़ करते हो तो अपने कोड। तो हम इसको वापस से पहले जैसा कर देते हैं वाइट कलर, तो जो हमारी वेबसाइट है कुछ इस टाइप से हो जाएगी, ठीक है। अब ये हमारा हो चुका है, आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ चुका है। हम चलेंगे जावास्क्रिप्ट के अंदर और बाकी का बचा हुआ काम हमारे जावास्क्रिप्ट से कर लेंगे, ठीक है। जावास्क्रिप्ट के अंदर सबसे पहले यहाँ पर देखो ये हमारा जो नैव बार का कोड है, इसके ऊपर ध्यान मत देना, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ dark mode और उसको कमेंट कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो dark mode का कोड जो है मेरे यहाँ से स्टार्ट रहेगा। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस जो मून वाला आइकन है इसको गेट करेंगे, जिसके ऊपर हम क्लिक करने वाले हैं, ठीक है। तो ये हमारा मून वाला आइकन है, इसको मैंने आईडी दे रखी है एक मून के नाम से, तो हम इसको पहले गेट करेंगे जावास्क्रिप्ट के अंदर। तो मैं यहाँ एक वेरिएबल बना लूँगा लेट मून करके, और इसको हम गेट करेंगे इसके आईडी के through, get element by ID, और इसका जो मेरा नाम मैंने दिया हुआ है, मैंने दिया हुआ है मून करके, ठीक है, लास्ट में सेमी कॉलन। अब मैं क्या करूँगा, मून के ऊपर एक ऐड इवेंट लिसनर लगाऊंगा क्लिक वाला, ठीक है। जैसे ही कोई मून के ऊपर क्लिक करेगा तो हम इसके अंदर एक कॉल बैक फंक्शन देंगे, एरो फंक्शन, जो कि क्या करेगा उसके बाद इसके कलर को चेंज करेगा। अब अगर मैं इसके अंदर दिखाऊँ तो हम बॉडी के अंदर इस, हम क्या कर रहे थे, बॉडी के अंदर इस क्लास को ऐड कर रहे थे, तो हम क्या करेंगे, यहीं पर भी बॉडी के अंदर ही इस क्लास को ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ लिखता हूँ document, sorry document dot body dot class list, और इसके अंदर हम कर देंगे टोगल, ठीक है। हम टोगल के अंदर कौन सी क्लास ऐड कर देंगे, डार्क क्लास को हम ऐड कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारा हो चुका है। अभी अगर हम करेंगे तो ये जो हमारी वेबसाइट है कलर तो चेंज कर देगी। यहाँ पर देखो हमारा कलर चेंज हो गया, लेकिन अगर इसके ऊपर हम दोबारा करेंगे तो ये तो हमारा सही से काम कर रहा है। अब हम, अब हमको क्या करना है, जो मून का आइकन है वो भी तो हमारा चेंज हो रहा है, ठीक है। अगर हम इसके ऊपर दिखाऊं तो यहाँ पर देखो जो हमारा फिर हमारा सन के आइकन में ये जो कन्वर्ट हो जा रहा है। तो हमको यही करना है, जैसे ही कोई मून के ऊपर दोबारा से क्लिक करे तो ये जो कलर है वो तो चेंज हमारा हो ही रहा है, क्योंकि हम क्लास को टॉगल कर रहे हैं, तो मतलब वो एक बार ऐड हो रही है एक बार रिमूव हो रही है, तो ये काम तो हमारा हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, अब इस, इसको आइकन को भी और कर लेते हैं। तो हम क्या करेंगे, कंडीशन लगाएंगे इसके अंदर, इफ अगर हमारा ये चीज़ मतलब क्लास लिस्ट तक हम इसको कॉपी करेंगे, यहाँ पे पेस्ट करेंगे। हम क्या करेंगे, अगर जो हमारी ये चीज़ कंटेन करती है कौन सी क्लास, डार्क वाली, ठीक है। हम क्या कर रहे हैं, इफ कंडीशन के, इफ कंडीशन के अंदर हम ये चेक कर रहे हैं कि अगर हमारी बॉडी के अंदर क्लास अभी भी ऐड है कौन सी, डार्क वाली, तो हम क्या कर रहे हैं, क्या करेंगे कि जो मेरा मून है मैं उसकी जो क्लास है उसको चेंज कर दूंगा, ठीक है। मून के अंदर जो मेरी क्लास है, क्लास नेम से मैं क्या करूँगा, उसका जो है नाम चेंज कर दूंगा। कौन सा कर दूंगा मैं, ये कर दूंगा अलियास ओलिया सन, ठीक है, ये हमारी कौन सी क्लास होती है, जब हम आइकन्स को यूज़ करते हैं तो ये हमारी कुछ इस टाइप से अपनी क्लासेस को लेकर आ रहे होते हैं। अगर हम इसकी इन, इन क्लासेस को चेंज कर देंगे तो हमारा आइकन बदल जाएगा। ठीक है, अगर मैं इसके अंदर दिखाऊं तो यहाँ पर देखो हमारी ये क्लास है, मैंने इसको ही चेंज किया है जावास्क्रिप्ट की मदद से। अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊँ, ये लाइनोसम की वेबसाइट है, यहाँ पर देखो मून के ऊपर जब भी हम कोई आइकन लेते हैं तो हमारा कुछ इस टाइप से ही हमको दे रहा होता है। तो हमने इस, इसकी क्लास को चेंज कर दिया। ठीक है, तो ये हमने क्या किया, इस वाली क्लास को चेंज कर दिया, जो हमारा मून था उसको हमने कर दिया सन। अगर मैं इसको सन करूँगा यहाँ पे तो यहाँ पर देखो सन हो गया, लेकिन ये छोटा हो गया क्योंकि मैंने इसके अभी तक स्टाइल डिफाइन नहीं किया। तो मैं क्या करता हूँ कि जो मैंने यहाँ पे मून का किया हुआ था उसको अंदर मैं सन भी ऐड कर दूँगा, जिससे कि उसकी जो स्टाइल है वो भी आ जाएगा। तो यहाँ पर देखो जो मेरा मून था मैं इसके अंदर यहाँ पे सन का भी ऐड कर देता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक कोमा लगाऊंगा और यहाँ पे एल ए और यहाँ पे करूँगा सन। तो यहाँ क्या, यहाँ पे क्या होगा, उसका फ़ॉन्ट साइज़ बढ़ जाएगा और जो उसका कलर है ये सब चेंज हो जाएगा, तो जिससे कि मेरे पास देखो मून भी आ चुका है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो मून आ रहा है, लेकिन अभी भी काम नहीं कर रहा क्योंकि मैंने यहाँ पे अभी तक, अभी तक मैंने इसके अंदर क्या किया, हमने खाली उसका जो नाम है उसको चेंज किया है। आ, हमने थोड़ा यहाँ, सॉरी यहाँ से भी तो किया था। हाँ, तो हमने क्या किया है कि जो हमारा मून का कलर था, जो हमारी मून, जो हमारी मून का था वो उसका तो हमने चेंज कर दिया। अब हम इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो हमारे पास सन आ जाएगा। अब हमको क्या करेंगे, अब अगर ये है तो ठीक है, अब नहीं तो हम क्या करेंगे, इसको एल्स में डाल देंगे और इसको वापस से रिफ्लेक्ट कर देंगे। ठीक है, ये मून है तो हम इसको कर देंगे सन, आ, सन है तो हम इसको कर देंगे सॉरी मून। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या होगा कि अगर हमारे पास, अगर हमारी बॉडी के अंदर ये वाली क्लास ऐड होगी तो ये जो हमारा मून है वो हमारा बन जाएगा सन, और नहीं है तो हम क्या कर देंगे, उसको वापस से मून बना देंगे। तो अब अगर मैं इसको एक बार रिफ्रेश करूँ तो यहाँ पर देखो सन के ऊपर, मून के ऊपर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो मेरे पास सन आ गया। मैं सन के ऊपर वापस से क्लिक करूँगा तो हमारा मून आ जाएगा। और इस तरह से हमारा dark mode जो है वो तैयार हो चुका है। तो आप देख सकते हो कि जो हमारा डार्क और light mode है वो पूरी तरह से काम कर रहा है। अगर आपको इस वीडियो में कुछ नया सीखने को मिला और आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को subscribe कर लेना। ऐसे इंटरेस्टिंग videos आपको मिलती रहेंगी। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए सी यू, बाय बाय।